नमस्कार दोस्तों, आयरवेग घरेलू नुस्के में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रही हैं दातों के दर्द के लिए कारगर और घरेलू उपाए दोस्तों दातों में जब दर्द की टीस उठती है तो व्यक्ती तड़पने लगता है या फिर उसकी रातों की नीन हराम हो जाती है ऐसे में ना तो वे कुछ बोल पाता है और ना ही कुछ खा पाता है दातों में दर्द दात में कीड़े लगने पायरिया आधी कारणों से हो सकता है पहला है दोस्तों दातों में दर्द की टीस उठने पर 3 ग्राम सोट पीस कर गरम पानी के साथ फाकी ले इसमें दातों के दर्द में काफी हत्तक अराम होता है दूसरा है दोस्तों सरसों के तेल में नमक मिला कर मंजन करने से दात के दर से चुटकारा मिल जाता है पर नमक एकदम बारीक पाउडर जैसा होना चाहिए यानि कि दानेदा नमक आपको नहीं लेना है बारीक नमक ले उससे अगर आप मंजन करते हैं तो काफी अच्छा उपाय है ये दातों के दर से चुटकारा पानी के लिए तीसरा है दोस्तों हल्दी की गाट बून कर दात में रखकर दबाने से दात का दर ठीक हो जाता है ये आपको इस समस्या से चुटकारा दिला सकता है अगला है दोस्तों दातों के दर्द के लिए अगर आप अद्रक का टुकडा दातों के बीच दबा लेते हैं तथा उसका रस चूसते रहते हैं तो इससे भी दातों के दर्द में राहत मिलती है अगला है दोस्तों अगर आपके दातों में कीड़ा लग गया हो तो तोलसी के रस में कपूर मिलाकर भीगी हुई रूही का फाहा रखे इससे दात का दर तुरंट कम हो जाता है तो दोस्तों ये हैं असान से कारगर उपाए जिसे करके आप दात के दर से छुटकारा पा सकते हैं इसी के साथी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल आकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें धन्यवाद दोस्तों